हेलो गाईज वेलकम तो माई यूटूब चैनल तो फ्रेंड्स आज मैं आपके साथ सेयर करने वाली हूं कड़ी पकोडा रेसिपी तो इसके लिए फ्रेंड्स मैंने एक कटोरी में धाय चमच पेशन गिया है जिसमें मैंने पूरा सा पानी एड़ किया है और आप मैं इसको अच्छे से भेट रही है आपको भी ऐसी कर लेना है पूरा सा पानी ओवर एड़ करना है मैंने बेशन कम ही लिया है आप इससे ज्यादा भी ले सकते हैं क्यूंकि मैं कड़ी में पकोडे कम ही टालना पसंद करती हूं अब ये तयार होने माला है अब इसको मैं ढखके अलग कर दूँगी अब मैं गैस में कड़ाई में तेल ले लूँगी तेल दो बड़े चमच हैं और आप इसको चमच से डाल दूँगी आप हाथ से भी पकोडे बना सकते हैं मैं चमच से ही इसको डाल लगी हूं तो अब इनको अच्छे से पकने देना है ब्राउन होने देना है इनको ब्राउन होने के बाद ही इनको निकालना है अच्छे से ब्राउन कर लेंगे इनको अब मेरे पकोडे बनके तयार हो गए हैं जैसे मैंने आपको बताया था मैं पकोडे कड़ी में कम ही एड़ करती हूं अब मैंने बरतन ले लिया है इसमें मैं कड़ी का घूल बनाऊंगी यह मैंने इसमें दही मिला दी है और इसमें छांच भी मिलाऊंगी क्योंकि दही से खटापन आता नहीं है तो इसमें छांच मिलाने पड़ती हैं कड़ी में थोड़ा खटा पनाना जरूरी है तब ही कड़ी अच्छी लगती है और अब इसमें मैं धाई चम्मच बेशन मिला लूँगी मसाले भी एड़ कर दूँगी इसमें मैंने लसन लिया है तीन चार कलियां कुटी हुई हल्दी पाउडर, मिर्ज पाउडर, धनिया पाउडर और नमक अपने स्वादनुसा इसमें डाल दूँगी और अब मसालों को और लसी और दही को अच्छे से मिला लूँगी बेशन भी है इनको अच्छे से फेट लूँगी मैं चम्मच से फेट रही हूँ, आप हाथ का यूज भी कर सकते हैं और अब यह बनने वाला है, तैयार होने वाला है और यह तैयार हो चुका है और अब मैं पकोडों का बचा हुआ तेली इस्तमाल करूंगी और इसमें जीरा और धनिया डाल दूंगी साबुत धनिया है फ्रेंड्स साबुत धनिये का भुवत अच्छा टेस्ट आता है कड़ी में और इसमें थोड़ा सा प्याज भी डाल दूंगी और इनको ब्राउन होने तक का वेट करूंगी और उसके बाद जो मैंने घोल बनाया है वो डाल दूंगी और ये ब्राउन हो चुके हैं और अब मैं इसमें दही लसी और बेसन का घोल एड़ कर दूंगी थोड़ा सो पानी और डाल लूंगी इस घोल को अच्छे से मिला लेना है फ्रेंज और इसमें दो गिलास पानी के भी एड़ कर लेने हैं और अब इस पे उबाल आने तब का वेट करें इसको धीमी आज भी पकाएं ये देखें फ्रेंड्स कड़ी उबल रही है कड़ी उबल चुकी है और अब इसमें पकोड़ी आड़ कर लें पकोड़ी बहुत कम है फ्रेंड्स मैंने पहले ही बताया था पकोड़ी में कम ही डालती हूं कड़ी में आप चाहें तो इसमें जाद़ पकोड़ी पी आड़ कर सकते हैं और अब ये बन चुकी है फ्रेंड्स अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक, सेयर एंड सिस्क्राइब करना ना भूले थैंक्यू सो मच पर वाचिएंग झालती है जैए ये एंड रेसित कर सकते हैं ये पालती है झाल झाल